दोस्तो आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है दोस्तो कोई भी लड़की उसी लड़के को अपना बॉइ फ्रेंड बनाती है जो लड़का उन्हें सबसे ज़्यादा खुस रख सकता है दोस्तो आज के समाए में कोई भी प्यार के सहारे सुखी और खुसी नहीं रह सकता कोई जमाना था जब लड़कीया पहले तो प्यार ब्यार के चक्कर में पड़ती ही नहीं थी यदी पड़ भी जाती थी तो उसी से बिबाह करने की हर संभव कोसिश भी करती थी फिर भले ही चाहे उन्हें कितनी ही समस्याओं का सामना क्यों ना करना पड़े किन्तु आज के समय में लड़कियों की सोच ऐसी नहीं रह गई है क्योंकि आज के समय में लड़कियों को जहां पर अपने सोच फैसन प्यार धन से संबंद इच्छाएं आवसकता है पूरे होते दिखाई देती हैं उसी से प्यार करती है बैसे तो आज के समय में लड़कियों और इस्त्रियों को यदि कोई ऐसा लड़का मिल जाता है जो उनके लिए बहुत सारा धन खर्च कर सकता है यदि उस लड़के में बहुत सारे अबगोड भी क्यों नहूं फिर भी उसके साथ जुड़ी रहना पसंद करती है चलो बताते हैं दोस्तो यदि आपने अभी तक इस चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले नमबर बन दोस्तो गर्ल फ्रेंड तब सबसे ज़्यादा खुस रहती है जब अपने बॉइफ्रेंड या हस्बेंड से बहुत सारा प्यार मिलता है उसके साथ साथ उनका पार्टनर उनकी सभी इच्छाएं आवस्ताएं चरूरते हैं और जो कुछ भी उन्हें चाहिए होता है या पसंद होता है उन सभी की पूर्ती करता है यहां तक कि उनके सभी सौक और फैसन पर भी कूप खर्च करता है तब लड़कियां और इस्त्रियां सबसे ज़्यादा खोस रहती हैं सेकेंड नमबर दोस्तों जब लड़कियों और इस्त्रियों को उनकी मन पसंद का खाना मिलता है उनके सभी तरह के सौक पूरे होते हैं तब भी सबसे ज़्यादा खोस रहती हैं क्योंकि एक रेसर्च ने या इसे दिकर दिया कि जो लड़कियां प्रॉपर तरीके से मन पसंद डायेट लेती हैं उन्हें प्यार में कुछ ज़्यादा ही दिल्चस्पी होती है बैसे भी खाली पेटिया मन पसंद खाना जब नहीं मिलता या उनके सौक पूरे नहीं होते या उनकी चाहत के अनुसार उन्हें प्यार नहीं मिलता तो वे खोस नहीं रहती थाड़ नमबर दोस्तो लड़तियां और इस तरियां तब सबसे ज़्यादा खुश रहती है जब उनका पार्टनर उनकी हर एक बात को मानता है जैसा वे कहती है बैसा ही करता है उन्हीं को अपना सब को समझता है उनकी हर एक इच्छा और आवस्थता को पूरा करता है उनकी मन पसंद जगे उन्हें घुमाने प्राने ले जाता है यहां तक कि जब उन्हें अपने पार्टनर या बॉइफ्रेंट से पूरी आजादी और इस पेस भी मिलता है तब वे बहुत ज़्यादा खुश रहती है क्योंकि साधी के बाद या बॉइफ्रेंट बनाने के बाद भी लड़कियों की इच्छा होती है कि वे अपनी सहेलियों और दोस्तों के साथ कुछ टाइम स्पेंड करें उनसे मिलें उनके साथ घुमने प्रने जाएं यदि उनका पार्टनर उन्हें इतना सब करने का मौका देता है तो लड़कियां और इस तरियां सबसे ज़्यादा खुश रहती है